इस समय आप सभी लोग एक केस के बारे में जरूर सुन रहे होंगे, उसका नाम है नारदा केस, या इसे आप लोग नारदा घोटाला भी कहते हैं। और आप देख रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में किस तरह से उठापटक चल रही है। जब से आपने देखा है तृणमूल कांग्रेस के कुछ नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेंगे, जिससे आपके मन में जो भी सवाल रहे होंगे उनके आंसर मिल जाएंगे। एक बार आप लोग पश्चिम बंगाल को देख लीजिए map में पहले। देखिए हमारी प्यारा प्यारी पृथ्वी, इसमें आप देखेंगे एशिया में प्यारा भारत हमें देखने को मिलेगा। इसमें आप अपने पड़ोसियों की बात करें तो इसमें आपको श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये सभी हमारे पड़ोसी हैं। यहाँ आपको बंगाल की खाड़ी देखने को मिल जाएगी, अरब सागर देखने को मिल जाएगा। इसी में आप देखेंगे एक राज्य हमारा पश्चिम बंगाल, ये आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ अच्छे से देख लीजिए आप लोग क्लियर। देखिए ये हमारा पश्चिम बंगाल। इसकी राजधानी की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कोलकाता है। और इससे अगर हम लोग लगे राज्यों की बात करें, क्योंकि आपने देखा है कई बार आपके क्वेश्चंस पूछ लेते हैं कि इस राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है, या आपसे क्वेश्चंस बन जाता है कि पश्चिम बंगाल की सीमा कितने देशों से लगती है, इस तरह के भी क्वेश्चंस आ गए। ठीक है, तो इसकी सीमा उड़ीसा से भी लगती है, झारखंड से भी लगती है, बिहार से भी लगती है, इसकी सीमा सिक्किम से लगती है और असम से भी लगती है। ठीक है, ये तो हो गया राज्य। अगर हम लोग देशों की बात करें तो इसकी सीमा नेपाल से लग रही है और भूटान से भी लगती है, और इसकी सीमा आपको बांग्लादेश से भी लगती है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए जरूर। और यहाँ अगर हम लोग कुछ सीटों की अगर बात करें तो आपको विधानसभा सीटें दो सौ चौरानवे देखने को मिलेगी, लोकसभा सीटें बयालीस देखने को मिलेगी और राज्यसभा सीटें सोलह देखने को मिलेगी। तो ये भी आप लोग मालूम होना चाहिए। चलिए अब इस केस के बारे में हम लोग जान लेते हैं। अभी हाल ही में आपका केंद्रीय जांच ब्यूरो ने पश्चिम बंगाल के मंत्रियों subrata mukherjee, फिरहाद हकीम और टीएमसी विधायक मदन मित्रा और शोभन चट्टोपाध्याय जो कोलकाता के पूर्व मेयर हैं, इन्हें गिरफ्तार किया है। और तभी से आप देख रहे हैं कि किस तरह से पश्चिम बंगाल में हंगामा चल रहा है। इस केस की अगर हम लोग बात करें तो याद रखिए दो हज़ार चौदह के करीब का केस है, लेकिन पहली बार आप देखेंगे कि ये केस आता है दो हज़ार सोलह में सबके सामने। आप जानते हैं कि दो हज़ार सोलह में पश्चिम बंगाल में विधानसभा के चुनाव थे और आप जानते हैं कि विधानसभा चुनाव के समय ही इस तरह की ऊटपटा उठापटक चलती है। तो याद रखिए, इस पूरा केस जानने के बाद आपको भी लगेगा कि एक तरह से पूरी रणनीति के तहत आप कह सकते हैं या तो भ्रष्टाचार को उजागर करने के लिए या फिर किसी और खास उद्देश्य से इसे पूरी कहानी बनाया गया है और क्लियर बनाया गया है।
यह मामला 2016 का है, जब आपने देखा है कि 2016 के पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव से ठीक पहले नारद न्यूज पोर्टल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे मैथ्यू सैमुअल। इन्होंने एक क्या किया कि एक स्टिंग वीडियो जारी किया और उस समय राजनीति में बंगाल की हलचल मच गया। इस स्टिंग में क्या हुआ कि सैमुअल एक कंपनी के प्रतिनिधि के तौर पर तृणमूल कांग्रेस के सात सांसदों, तीन मंत्रियों और कोलकाता नगर निगम के मेयर शोभन चटर्जी को काम कराने के बदले में मोटी रकम देते नजर आ रहे थे। एक तरह से आप ऐसा करिए, आप लोग इस तरह से इसे देख सकते हैं। मान लीजिए आप किसी किसी कंपनी के एक तरह से मालिक बन के किसी पार्टी के नेताओं से मिलते हैं और आप क्या करते हैं कि उन्हें आप कोई काम बताते हैं कि ये काम आपको करना होगा और आपको उसके बदले पैसा देते हैं और इसका पूरा कैप्चर कर लेते हैं, इस वीडियो को पूरा रिकॉर्डिंग कर लेते हैं और कुछ समय के बाद आप क्या करते हैं कि उस वीडियो को रिलीज कर देते हैं। देखिए, आपने जो भी वीडियो बनाया हो या पूरी एक कहानी गढ़ी हो आपने, लेकिन किसी खास उद्देश्य से तो जरूर गढ़ी होगी, ठीक है। और इस स्टिंग को mamata banerjee ने उस समय साजिश करार दिया था और जबकि विपक्षियों को ममता के खिलाफ एक बड़ा हथियार भी मिल गया था। और साल 2017 में कोलकाता हाईकोर्ट में पहुंचता है ये मामला और CBI जांच के आदेश दिए जाते हैं और जैसे सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखा। और वर्ष 2014 में कथित अपराध के समय ये सभी मंत्री थे जिन्हें इसमें इस इस मुकदमे में एक तरह से आप कह सकते हैं शामिल किया गया है। फॉरेंसिक जांच भी कराई गई इस वीडियो की, उसमें वीडियो सही भी पाया गया है और इससे नारद टीवी के सीईओ मैथ्यू को हाईकोर्ट से राहत मिली और तब बताया गया था कि टेप 2014 में रिकॉर्ड किया गया था। और इसमें अगर हम बात करें कि टीएमसी के कौन-कौन से नेताओं को शामिल किया गया है, तो नारद टीवी के स्ट्रिंग में नजर आने वाले नेताओं में उस समय आप देखेंगे टीएमसी नेता मुकुल रॉय, जो अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। एक आपके शुभेंदु, शुभेंदु अधिकारी, ये भी बीजेपी में शामिल हो गए हैं। और सबसे ज़्यादा एक तरह से आप ये कि इसलिए भी बवाल मचा हुआ है क्योंकि इन दोनों देशों के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है, क्योंकि ये दोनों दोनों नेता अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं, ठीक है। और इसमें एक नाम था subrata mukherjee और सुल्तान अहमद भी शामिल थे, पिसून बनर्जी, शोभन चटर्जी, मदन मित्रा, काकोली घोष दास्तीकार, इकबाल अहमद, फरहाद हकीम इसमें शामिल थे। इसके अलावा आप देखेंगे एक सीनियर पुलिस अफसर भी इसमें शामिल थे, एम एच अहमद मिर्जा को भी स्टिंग में रिश्वत ले, रिश्वत लेते दिखाया गया था। और नारद स्टिंग में केस में नामित सात तृणमूल सांसदों में से छह लोकसभा से और मुकुल रॉय राज्यसभा से सांसद थे। मुकुल रॉय अब बीजेपी में आप लोगों को मालूम है कि शामिल हो चुके हैं और ये अभी अभी विधायक भी चुने गए हैं, अभी जो विधानसभा सीट चुनाव हुए थे, तो इनके खिलाफ अब कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
यानी कि आप समझ सकते हैं, इसीलिए कहा जा रहा है कि केंद्र की सरकार, केंद्र सरकार की तरफ से जो पश्चिम बंगाल के चुनाव हुए उसमें हार बर्दाश्त नहीं करने के कारण ये बदलने की भावना रखी जा रही है। ऐसे अभी क्या है, बीजे जो तृणमूल कांग्रेस के नेता हैं उनके द्वारा कहा जा रहा है। और इसमें आप लोग देखेंगे एक अन्य आरोपी भी थे, सांसद सुल्तान अहमद, इनका निधन भी, मतलब इनकी डेथ हो चुकी है। और CBI ने काकोली घोष दस्तीदार, प्रसून बनर्जी, अपर्णा पोद्दार के खिलाफ मुकदमा चलाने की अनुमति भी मांगी थी, लेकिन उस समय आप देखेंगे कि लोकसभा अध्यक्ष ने मंजूरी नहीं दी, क्योंकि आप समझिए ये सभी लोकसभा सदस्य हैं। CBI के गठन की बात करें तो आपको मालूम होगा कि उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना की गई थी, उन्नीस सौ तिरसठ, और इसका मुख्यालय आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। इसका मेन उद्देश्य था इसका गठन करने का कि जो आपराधिक एवं राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े मुद्दे होते हैं, जो मामले होते हैं, इनकी जांच करना इसका उद्देश्य है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिए।